नमस्कार, जय श्री महाकाल। मैं पंडित शेष नारायण आचार्य आप सभी को आने वाली सात अगस्त को hariyali teej है। इस hariyali teej के बारे में मैं संपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ। hariyali teej ऐसा हिंदू महापर्व में देखने को मिला है जो सावन के शुक्ल पक्ष को तृतीया तिथि को मानी जाती है। इस दिन जिसको इसी साल विवाह हुआ हो तो नाग पंचमी वाले दिन अमावस्या के पंचमी तिथि में इस पूजा की शुरुआत होती है, जिसमें माता पार्वती की पूजा होती है, सात प्रकार के नाग की पूजा होती है, भगवान शिव की पूजा होती है और अनेक प्रकार के पुष्पों से पूजा होती है और उसमें हर चीज़ अर्पण किया जाता है। जब वहाँ से शुरुआत होती है और तृतीया तिथि में माता पार्वती स्वयं ही अपने आप को शुक्ल पक्ष में तैयार मिलती है और वहाँ पे जो लोग उस दिन hariyali teej वाले दिन भगवान माता पार्वती भगवान शिव के मन में संकल्प करते हुए अपने घर में नाना विधान नाना प्रकार के साथ माता पार्वती भगवान विष्णु और सब सात प्रकार की सर्व की पूजा अर्चना करती हैं, भजन करते हैं, गीत गाते हैं, नाचते हैं, दीपदान करते हैं और अनेक प्रकार विधान से पूजा करते हैं। तो जो सौभाग्य स्त्री होती है उसकी सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है और सभी प्रकार के स्त्रियों के लिए सम्मान सूचक तिथि माना गया है, जिसमें यदि आपने नमक का त्याग किया और अपने आप को परिपूर्ण रूप से सर संवर के भगवान माता पार्वती की पूजा की, भगवान शिव की पूजा की, सर्व को सम्मानपूर्वक पूजा किया, तो आपके घर में किसी प्रकार का क्लेश नहीं होता। आपकी सुख की जो परिभाषा है वो बढ़ती चली जाती है और सौभाग्य प्राप्त होता है। यहाँ पे शास्त्र मानता है जब मंगला गौरी उस दिन बहुत ज़बरदस्त प्रसन्न होती है, तो जो लोग इस दिन ये पूजा करते हैं और विधान पूर्वक पूजा करते हैं और अपने आप को माता पार्वती के प्रति श्रद्धा व्यक्त करते हैं, सम्मान प्रकट करते हैं, उनका पूजन अर्चन करते हैं, उनके भक्तिभाव का गान करते हैं, गीत गायन करते हैं, नृत्य करते हैं और दिन से रात्रि तक करते हैं, तो संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है। उस दिन नमक का त्याग करना, मीठे वस्तु का भोग लगाना, मीठा ही खाना और हरा पीले वस्त्रों का प्रयोग करना और काला सफ़ेद का परित्याग करना, ये शास्त्र मानता है। यदि ऐसा आप करते हैं तो जो सधवा स्त्री हैं, जो जिनकी विवाह हो चुकी हैं, वो सभी के लिए सर्वोत्तम तिथि माना गया है।
शास्त्र मानता है साल में दो प्रकार का तिथि सर्वोत्तम मानी गई है, एक hariyali teej, एक करवा चौथ। वो चतुर्थी तिथि में होता है, जो गणपति की गणपति की आराधना की जाती है। गणपति के साथ और देवी देवताओं का आराधना की जाता है। यहाँ पे भगवान शिव के साथ पार्वती मंगला गौरी की आराधना की जाती है, साथ में सर्पादि की पूजा की जाती है, जो हमारे घर में किसी प्रकार का दोष प्रवेश नहीं करे और मेरे सुख सौभाग्य बढ़ता रहे, सुख शांति बनी रहे और जीवन में हर प्रकार का हमारे घर में उत्सव मनता रहे, हर एक प्रकार का फल प्राप्त हो, व्यापार अच्छा रहे, परिवार अच्छा रहे, सुख समृद्धि अच्छी रहे। ऐसा मन में गीत गायन करते हुए भगवान माता पार्वती और सब सात प्रकार का सर्पादि के पूजन, साथ में भगवान शिव की आराधना, ये करते हुए जो लोग करते हैं उनके घर में सुख समृद्धि आती है। ये वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूले। ओम शांति।